सभी व्यूअर को नमस्कार। आज सुबह जब मैं जंगल की तरफ़ निकला तो जंगल का नज़ारा बहुत ही अमेजिंग था। चारों तरफ़ हरियाली और पक्षियों की आवाज़ें और सामने खूबसूरत वैली व्यू जो अपने आप में एक अनोखा आनंद दे रहा था। कहीं धूप, कहीं छाँव। इसको देख के ऐसा लगा कि जैसे मैं किसी स्वर्ग या एक ऐसी जगह में पहुँच गया जहाँ का शांत वातावरण, प्रकृति की सुंदर हवा, जंगल का नेचर वॉक अनोखा महसूस करवा रहा था। मैं भगवान को धन्यवाद देना चाहता हूँ, जिन्होंने प्रकृति में एक अनोखी चीज़ मिक्स करके घोल कर हमारे सामने रख दी। और फिर मैं और इससे ज़्यादा कुछ कहूँ, क्योंकि ये मेरी आँखें देख रही हैं। अगर आप लोग भी अपनी आँखों से इस सुंदर नज़ारे को देखना चाहते हैं तो बिनसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर एक छोटा सा खूबसूरत गाँव दलाड़। जी हाँ, अंतर्राष्ट्रीय पटल में जिस गाँव का ज़िक्र होता है, वो गाँव आप अपनी आँखों से देखें। और ये पाथ, ये रास्ता देख रहे हैं जो बहुत जेंटल और सांप की तरह टेढ़ा मेढ़ा गाँव तक पहुंचाता है, जो रोड से हट के है। और रोड से हट के होने का मतलब ये है कि यहाँ पर पॉल्यूशन बिल्कुल नहीं है। ये हमारे लिए एक प्लस पॉइंट है। इसीलिए हम लोगों का प्रयास ये रहता है कि हम रोड से दूर रहकर प्रकृति का पूरा आनंद लें। धन्यवाद।